कि देखने से बच्चों को भी शेखरा हो जाता है चलो फोड़ी बहुत देख लिए आपने अच्छी बात है वह भी ज्यान की बात देख ली कोई सिक्षा से जुड़ी हुई जानकारी प्राफ कर लिए अच्छी बात है लेकिन यदि आप दिन में दस घंटे मोईल चलाते हैं तो आपकी आखों की रोशन जा सकती है आपकी आखे कमजोर हो सकती है और जो बच्चा दिन में कम से भी कम 15 घंटे मोईल चलाता है तो वो पागल भी हो सकता है तीसरा कारण ये भी हो जाता है कि बच्चा डिप्रेशन म हो जाती है और पांचमा कारण क्या होता है जो तुमारे याद करने की समता है वो कम जोर हो जाती है कम हो जाती है तो ऐसे बहुत सारे कारण हो जाते हैं इसलिए मोवाइल जादा नहीं चलाना चाहिए और नजदीक से भी नहीं देखना चाहिए और कभी भी खाना खाते हुए दोने यह नहीं देखना चाहिए समझेव नहीं इन बातों का विश्य हम रख के यह आपको सिक्छा से कोई जानकाली लेले ने हैं तो आप गंटे आद गंटे मोगा चला सकते हो भी ऐसे दूर से रख या आप कोई ज्यान की बाते प्लात करना सकते हैं या डी करते हैं इस घ्राइल करेंगे तो आपका जीवन कराब आपका स्वास्थ साइंगे कि तो आप चाहिए ऑर चालाल। चाहिए सब्सक्राई mound जाना चाहिए। आप माता पिस्ता से जिद्द करके ऊपना नहीं शिनना चाहिए। मुवायल के लिए बच्चों को जिद्द नहीं करनी चाहिए याद रहेगा ऐसी गलती कभी नहीं करोगे सम्मित्रों को बता दोगे बता दोगे देखो भाईयो पूरे सभी जन जन से हर व्यक्ति से मेरा यही कहना है कि आपका बच्चा चाहिए कितने भी जिद्द करें मुव खराब होगा इस बात का विसे ध्यान रखना यदि आप अपने बच्चे को सुष्ट देखना चाहते हैं और मजबूत देखना चाहते हैं सफल देखना चाहते हैं तो आपको मुवायल से अपने बच्चे को बचा कर रखना है यही आप लोगों से मेरा कहना है नमस्कारा च दोड़ाज़ जो